नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम श्रीकांत कुमार, आप देख रहे हैं A2Z Process। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, पूरे भारत देश में गवर्नमेंट के द्वारा एक नया पोर्टल को लॉन्च किया गया है श्रमिक लेबर मजदूरों के लिए। तो दोस्तों, अगर आप एक श्रमिक लेबर मजदूर हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए इस वीडियो को कंप्लीट देखना बहुत ही ज़रूरी है। तो दोस्तों, अगर आप एक श्रमिक हैं और किसी भी कंपनी में अगर आप काम कर रहे हैं और उस कंपनी में अगर आपको वेतन नहीं मिल रहा है, बोनस नहीं दिया जा रहा है, किसी भी प्रकार का कोई भी प्रॉब्लम है, उस प्रॉब्लम को आप जो है कि इस पोर्टल पे आकर ठीक कर सकते हैं, जिससे भी आपको जो है कि जो भी प्रॉब्लम है सोल्व हो जाएगा। और अगर आपको सैलरी नहीं दिया जा रहा है तो आपको सैलरी भी मिलेगा, बोनस भी मिलेगा। जो भी प्रॉब्लम है उस प्रॉब्लम को इस पोर्टल पर आकर आप समाधान कर सकते हैं। तो इसका क्या प्रोसेस है, किस प्रकार से हमें करना होगा, सब कुछ इस वीडियो में कंप्लीट बतलाने वाले हैं, इसलिए इस वीडियो को कंप्लीट देखना होगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले मोबाइल या लैपटॉप का किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर में टाइप करना है samadhan portal, उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है इस लिंक पे क्लिक कर देना है। samadhan portal के ऑफिशियल वेबसाइट इस प्रकार से ओपन हो जाता है, जो इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। और ये पोर्टल किस लिए लॉन्च किया गया है, चलिए वो चीज़ को सबसे पहले यहाँ पे हम क्लियर कर देते हैं। तो दोस्तों, ये पोर्टल जो लॉन्च किया गया है श्रमिकों को न्याय दिलाने के लिए, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, तो इस प्रकार से नीचे चले आना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है for new user sign up और यहाँ पे दिख जाता है क्लिक here, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद अगला पेज इस प्रकार से ओपन हो जाता है और अगर आप मोबाइल इस्तेमाल कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है थ्री डॉट थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है डेस्कटॉप साइट, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे सबसे पहले अपना आईडी को क्रिएट करना होगा। तो आईडी क्रिएट करने के लिए यहाँ पे अपना फुल नेम को टाइप करना है, यहाँ पे ईमेल आईडी को टाइप करना है, यहाँ पे अपना एक मोबाइल नंबर को टाइप कर लेना है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है सिलेक्ट, जैसे सिलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है इंडिविजुअल, इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है कैप्चा कोड, इस बॉक्स में टाइप कर देना है और यहाँ पे दिख जाता है संबित, संबित के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है और उस ओटीपी को यहाँ पे टाइप कर देना है। वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो जाता है। अब लॉगिन होने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, तो क्लिक के ऑप्शन यहाँ पे जो दिख रहा है इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है।
यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर ऑटोमेटिक आ जाता है। यहाँ पे दिख जाता है कैप्चा कोड। कैप्चा कोड को यहाँ पे टाइप करना, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है, उस ओटीपी को यहाँ पे टाइप करना, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। लॉगिन होने के बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है और जैसे आप जूम करते हैं तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है न्यू एप्लीकेशन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपसे पूछा गया है क्या आपके पास यूएन नंबर है, अगर है तो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, अगर नहीं है तो नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। तो दोस्तों अगर आप एक श्रमिक होंगे तो आपके पास जो है कि यूएन नंबर होगा तो आपको यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है, अगर नहीं है तो आप नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप यस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले जो है कि आपको यूएन नंबर यहाँ पे आपको फिलअप करना होगा, और अगर नहीं है तो आपको क्या करना है, नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद इस प्रकार के एक फॉर्म ओपन हो जाता है। इस फॉर्म को सही तरीके से फिलअप करना होगा, जो भी आपको प्रॉब्लम होगा उसके डिग्री को सिलेक्ट करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे अपना नाम को टाइप करना है, यहाँ पे आपको टाइप करना है कौन सा पद पे आप जॉब करते हैं उसका नाम को यहाँ पे टाइप करना है, यहाँ पे स्टेट का नाम को सिलेक्ट करना है, यहाँ पे पोस्टल कोड पिन नंबर को टाइप करना है, यहाँ पे हाउस नंबर फ्लैट नंबर यहाँ पे आपको टाइप कर लेना है। ये सब आपको फिलअप करने के बाद जो है कि आपको फिर नीचे चले आना है। यहाँ पे आपको फिलअप करना होगा जिसके ऊपर आप खिलाफ कर रहे हैं, आपको सैलरी नहीं दिया जा रहा है, आपको पीएफ नहीं मिल रहा है, जो भी प्रॉब्लम है उसके खिलाफ कंप्लेन करने के लिए उसके बारे में यहाँ पे कुछ डिटेल्स को फिलअप करना होगा। तो ये सब आपको फिलअप कर लेना है। और जैसे आप नीचे आते हैं तो यहाँ पे एक डिस्क्लेमर देखने के लिए मिल जाता है, इस बॉक्स पे टिक आउट करना है। टिक आउट करने के बाद ये साइड में चले आना है और यहाँ पे दिख जाता है सबमिट के एक ऑप्शन। जैसे सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो कंप्लेन जो है कि आपके नाम से दर्ज हो जाता है और आपको एक कंप्लेन आईडी मिल जाता है, उसको आपको नोट करके या स्क्रीनशॉट करके आपको रख लेना है। उसके बाद आपका समस्या का समाधान कर दिया जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं मिनिस्ट्री ऑफ लेबर का हम ऑफिशियल ट्विटर को इस प्रकार से ओपन कर लिए हैं और यहाँ पे देखिए इस प्रकार से ट्वीट करके भी जानकारी दिया गया है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि तीन तीन यहाँ पे ट्वीट किया गया है और जैसे नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है कि अगर आप एक श्रमिक हैं और आपको वेतन बोनस मातृत्व लाभ नहीं मिल रहा है तो आज ही samadhan portal पे अपनी शिकायत दर्ज करें। और यहाँ पे देखिए एक फोटो भी अपलोड किया गया है और फोटो में भी बताया गया है कि samadhan portal से कर्मचारी का जीवन हुआ सरल। तो यहाँ पे देखिए बताया है कि वेतन बोनस ग्रेच्युटी मातृत्व लाभ न मिलने पर करें शिकायत। तो दोस्तों अगर आप एक श्रमिक हैं और अगर आपको ये सब प्रॉब्लम है तो इस पोर्टल पर आकर जो है कि अपना शिकायत दर्ज कर सकते हैं, जिससे आपके समस्या का जो है कि आपका छुटकारा हो सकता है। तो चलिए दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ गया होगा तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।